ये गाईस माईनेम इनिकेस एंड आप देख रहें भी यारी केमर यूट्यूब चैनल तो आज के इस वीडियो के अंदर बात करने वाले है हमारे जुलाई इलाइट पास के बारे में यानि के बोले तो सीजन 26 इलाइट पास के बारे में तो फुर फुल रिवीव लेने वाले सबस्क्राइब करते हैं तो सबस्क्राइब करते हैं तो सबसे पहले जुलाई के जो इलाइट पास है उसके इंट्रो के बारे में बात कर लेते हैं तो आपको दिखाते हैं इंट्रो जो सीजन 26 का इलाइट पास है तो गाइस आप लोग इंट्रो देख ही लिए एंड गाइस यहाँ पर देख लो मेल वंडल का जो एंड पर वाई उपर कांदे की तरफ लगा है जो रेड लाइट जैसे है कापी अच्छा लगा मेरे को एरे स्टाइल भी सही है और फिमेल बेंडल भी कापी सही है फिमेल बेंडल में कुछ खास इफेक्स नहीं है तो चलिए बात कर लेते हैं लाइट पास के अंदर आपको क्या क्या दिखने को मिल सकते हैं तो गाईस यहाँ पर देखे लो टी-षोट जो की हर मतलब ही लाइट पास में दिखने को मिलता है साथी साथ बोड़े तो बैट का इसकीन नेवला बड़ बैट का जो इसकीन है ओ दिखने को मिलेगा बही मोश्टर ट्रक की स्कीन दिखने बाली है बाई उप किया जहां तक मेल की बातीतों काफी अच्छा है इससे और आगे चलका इपको बतातेतें ये इंदर आर कर मतलब क्या क्या दिखने को मिलेंगे हिस मोच आप स्केटबोट की मतलब इस्कीन डिखाते तो इस्केटबोट की ढा जित रहत अच्छी है आव मतलब चलBir लेवल का होने बाला है देख लो रसी पेकर खिच रहा है ऐसे कोई लग रहा है अगर ठीमेट भागे तो खिचो एंड यहां पर देख लो टी-शोर्ट तो मिलना ही मिलना है बकवा से कोई खास नहीं है और आगे चलके बताते हैं बेनर काफी सही रहने बाल है बेनर मेरे को अ अंदर आगे चलके आपको बताते हैं स्टोन तो मिलना ही मिलना है अब बात कर लेते हैं बैकपैक की तो बैकपैक यहां पर फिरी में जो पायर शूट है और बैकपैक देख लो बैकपैक मेरे को काफी सही लगा भाई यार ओपी लेवल का बैकपैक यहां पर देख लो लाई लाइट पार्ट और गईसे मेल बंडल देख लो मेल बंडल भी कापी कमाल का होने वाला है इसके जो वाई कांदे पे आए बाई रेड लाइट हो मेरे को कापी अच्छा लगा जो कि आता की लाइट बस के अंदर नहीं दिखने को मिला तो वह वाला इफ्रेक्स तो आओ जल्दी से वीडियो कैसा लगा वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दो शेयर कर दो सब्सक्राइब कर देना सो मिलते है नेक्स वीडियो तब तक है बाई बाई टाटा टेक केर मेरे भाई